प्रहा टाइम्स की न्यूज देखने के लिए फेस्बुक पर लाइक करें, यूटूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइक ओन दबाना ना बोलें मैं है स्लामुदिन खार और आप देख रहे हैं प्रहा टाइम्स मुंबई के घाटकों पर मानखुर्द लिंक फ्लाई ओवर पर दुरघटनाओं के बाद अब बीमसी के मीत खुली है इस बिरिज पर लगातार दुरघटनाए हो रही है सोमवार के दिन ही एक 34 साल के यूसुफ खान भी इस फ्लाई ओवर पर फिसल गए थे और जिससे उनकी जान चली गई थी जिस तरह से इस पर हादसे हो रहे हैं उस पर भी कई सवाल उठ रहे हैं आपको बता दे कि इस फ्लाई ओवर का उधगाटन एक अगस्त को सियम उधव ठाकरे ने किया था और एक महीने में ही लगातार यहां दुरघटनाए हो रही हैं और दुरघटनाओं पर हंगामा होने के बाद बीमसी ने अब सुरक्षा की दृष्टी से कदम उठाना शुर पर दोनों तरफ से हर 500 मीटर पर स्पीक ब्रेकर लगाया जाएगा साथ ही सिसी टीवी लगाए जाएगी और रंबलर्स भी लगाये जाएगे वाहनों की फिसलन को रोकने के लिए रोड पर मास्टिक असफॉल्ट लगाया जाएगा बीमसी का कहना है कि फ्लाई ओवर पर 50 क चार पहिया और दो पहिया वाहन चलाते हैं जिसकी वज़े से तुर घटनाएं हो रही है मगर अब रफतार पर लगाम लगाने के लिए बीमसी उपाई योजना कर रही है वही इस बिरिच के उपर से हाई टेंसल वायर भी गया हुआ है जो बड़ी गाडियों के गुजरने पर करन्ट लग सकता है इसकी उचाई बढ़ाने के लिए बीमसी ने राजर से बीभाग को भी खत लिखा है वहीं एहतियात के तौर पर घाट को पर मानखुर्द फ्लाई ओबर को एक तरफ से बंद किया गया है क्योंकि यहां पर काम शुरू किया गया है पताय जा रहा है क चार से पांच दिन काम लगेगा इसके बाद यह रास्ता खोल दिया जाएगा तो तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहे हैं प्रहार टेंग्स